हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे class 11 biology NCERT chapter 5 में दोस्तों आज का जो हमारा यहाँ पे टॉपिक है वो है शैवाल तथा कवक के मध्य अंतर, यानी differences between algae and fungi. तो देखिए यहाँ पे एक साइड तो हमारा क्या है शैवाल और दूसरी साइड क्या है हमारा कवक। तो देखिए यहाँ पे हम देखेंगे शैवालों एवं कवकों के मध्य अंतर। देखिए सबसे पहले यदि हम बात करें शैवाल या एल्गी की, वहीं दूसरी साइड क्या है हमारा कवक या फंगाई। तो देखिए यदि बात करें दोस्तों हम शैवाल की तरफ, तो देखिए पर्णहरिम की उपस्थिति के कारण ये हरे रंग के होते हैं, यानी ओवरऑल यदि हम ये कह सकते हैं कि जो शैवाल होते हैं शैवालों में प्रायः पर्णहरिम या इसको हम इन, या इसको हम इंग्लिश में कहते हैं क्लोरोफिल, क्लोरोफिल की उपस्थिति होती है और क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण ही शैवालों का रंग क्या होता है, हरा होता है, यानी ग्रीन कलर का होता है। तो इस प्रकार दोस्तों शैवालों में पर्णहरिम या हम कह सकते हैं क्लोरोफिल प्रेजेंट होती है। वहीं यदि बात करें दोस्तों इसके विपरीत हम कवकों की यदि बात करें तो पर्णहरिम की अनुपस्थिति के कारण ये रंगहीन होते हैं। देखिए कवकों का कोई रंग नहीं होता, इनका रंग, ये रंगहीन होते हैं क्योंकि इनमें क्लोरोफिल क्या होता है, एब्सेंट होता है, यानी इनमें पर्णहरिम का क्या होता है, अभाव होता है। तो पहला डिफरेंस तो यही हो गया दोस्तों कि पर्णहरिम की उपस्थिति के कारण ये क्या होते हैं, हरे रंग के होते हैं शैवाल, यानी इनमें क्लोरोफिल या पर्णहरिम पाया जाता है। वहीं कवकों में पर्णहरिम का बिल्कुल एब्सेंट होते हैं, इनमें किसी प्रकार के पर्णहरिम नहीं पाए जाते हैं, जिस कारण से ये क्या होते हैं, रंगहीन होते हैं। चलिए इनके मध्य दूसरा डिफरेंस क्या है, शैवाल प्रायः स्वपोषी होते हैं। देखिए यदि हम शैवालों की बात करें तो शैवाल क्या होते हैं, शैवाल प्रायः स्वपोषी होते हैं, यानी शैवाल क्या होते हैं, ऑटोट्रॉपिक होते हैं, क्योंकि ये अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। अब देखिए इनमें पर्णहरिम तो पाया ही जाता है और जैसे ही सनलाइट मिलेगी ये कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करेंगे, ये क्या करेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड से क्रिया करेंगे और किसे जल से क्रिया करेंगे और क्या बना लेंगे, ये ग्लूकोज या कार्बोहाइड्रेट बना लेते हैं। तो इस प्रकार जो भी हरे पौधे होते हैं, यानी हम कह सकते हैं जो एल्गी होते हैं, ये हरे होते हैं क्योंकि इनमें पर्णहरिम उपस्थित होता है और पर्णहरिम की उपस्थिति के कारण ये क्या होते हैं, स्वपोषी होते हैं। वहीं यदि बात करें दोस्तों हम कवक की, तो कवक क्या होते हैं, विषमपोषी होते हैं, यानी ये क्या होते हैं, हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, यानी अपना भोजन किसी भी प्रकार से नहीं बना पाते हैं, अर्थात अपने भोजन के लिए ये दूसरों पर आश्रित होंगे। चलिए इनके मध्य तीसरा डिफरेंस है, इनमें भोज्य पदार्थ। देखिए यदि हम बात करें शैवालों में, तो शैवालों में जो भोज्य पदार्थ हैं वो मंड के रूप में यानी स्टार्च के रूप में रहता है। किसके रूप में संचित रहता है, स्टार्च या मंड के रूप में संचित रहता है। वहीं दोस्तों यदि हम बात करें कवकों की, तो इनमें भोज्य पदार्थ तेल की बूंदों के रूप में होते हैं। किसके रूप में, तेल की बूंदों के रूप में, या हम कह सकते हैं ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहते हैं। तो देखिए यहां पे क्या है, शैवालों में चूंकि क्या होता है, भोज्य पदार्थ मंड या स्टार्च के रूप में संचित होते हैं, वहीं कवकों में क्या होते हैं, कवकों में भोज्य पदार्थ तेल की बूंदों के रूप में या ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहते हैं। चलिए इसके बाद नेक्स्ट डिफरेंस है, इनकी यदि कोशिका भित्ति की बात की जाए तो इनकी कोशिका भित्ति, देखिए शैवालों की जो कोशिका भित्ति होती है वो किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। हमने आपको पहले ही बताया था शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की बनी होती है। वहीं यदि हम बात करें कवकों की तो इनकी कोशिका भित्ति या सेल वाल जो है वो फंगल सेल्यूलोज या काइटिन की बनी होती है। किसकी बनी होती है? या तो फंगल फंगल सेल्यूलोज की बनी होती है या काइटिन की बनी होती है। तो इस प्रकार से इनकी कोशिका भित्ति बनी होती है। चलिए नेक्स्ट डिफरेंस है इनके मध्य। अब देखिए, यदि हम बात करें शैवाल या एल्गी की तो ये पानी तथा नम भूमि में सामान्यतया स्वतंत्र जीवी यानी फ्री लिविंग होते हैं या कभी-कभी सहजीवी के रूप में भी पाए जाते हैं। देखिए एल्गी जो है कभी-कभी सहजीवी के रूप में भी पाया जाता है यानी सिम्बियोटिक के रूप में भी पाए जाते हैं, और ये नम तथा पानी युक्त भूमि में सामान्यतः स्वतंत्र जीवी होते हैं यानी मुक्त रूप से जीवन व्यतीत करते हैं, और ये क्या होते हैं, कभी-कभी सहजीवी रूप में भी पाए जाते हैं। वहीं यदि हम कवकों की बात करें दोस्तों तो ये सड़े गले पदार्थों पर मृतजीवी या कुछ पादपों तथा जंतुओं पर परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। देखिए यदि हम बात करें कवकों की या फंजाई की तो ये सड़े गले कार्बनिक पदार्थों या मृतजीवी पर तथा साथ ही साथ कुछ जंतु जो होते हैं परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट अंतर है यहाँ पे, अगला डिफरेंस क्या है कि इनका जो सुकाय होता है यानी थैलस जो होता है वो पत्ती के समान रचनाओं का या तंतुओं का बना होता है। देखिए इनका सुकाय किसका बना होता है? पत्ती के समान रचनाओं का या तंतुओं का बना होता है। वहीं यदि हम बात करें दोस्तों किसकी, कवक की यदि हम बात करें तो इनका सुकाय जो है वो कवक तंतु का बना होता है। किसका बना होता है? कवक तंतु का बना होता है या कवक जालों का बना होता है। किसका बना होता है इसका सुकाय? इनका सुकाय कवक तंतु तथा कवक जालों का बना होता है। चलिए यहाँ पे हम एक एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। यदि हम एल्गी या शैवालों का एग्जाम्पल देखें तो देखिए इसका बढ़िया एग्जाम्पल है स्पाइरोगायरा, इसके अलावा यूलोथ्रिक्स, बॉलवाक्स, ये सभी के सभी क्या होते हैं, शैवाल होते हैं। वहीं यदि हम कवकों का एग्जाम्पल देखें तो कवकों का बढ़िया एग्जाम्पल है म्यूकस और दूसरा क्या है, एगेरिकस। तो इस प्रकार से दोस्तों शैवालों एवं कवकों के मध्य अंतर आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों अच्छे से तैयार कीजिएगा क्योंकि पेपर में कवकों और शैवालों में अंतर पूछा जाता है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।